Hello guys and welcome to the channel. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी ठीक होंगे गाइस। उस टाइम पर आज जो एनर्जीज को हम चेक करने वाले हैं आपके पर्सन की ट्रूली फीलिंग्स के लिए, जिन किसी के बारे में इस वक्त आप सोच रहे हैं, जिन किसी का नाम इस वक्त आप ले रहे हैं गाइस, उन पर्सन की truly feelings, truly intentions, deeply feelings आपके लिए क्या है, ये पर्सन आपसे क्या चाहते हैं, आपके बारे में क्या सोचते हैं, इन पर्सन के मन में आखिर आपको लेकर क्या कुछ चलता है। सो एनर्जीज़ को हम चेक करेंगे गाइस। रीडिंग को देखने से पहले बहुत ज़रूरी है कि आप इन पर्सन का नाम लें, कम से कम दो से तीन बार इन पर्सन का नाम ले गाइस। आप वीडियो को पॉज भी कर सकते हैं ताकि आपकी जो एनर्जी है इन पर्सन के साथ में ठीक तरह से कनेक्ट हो। सो कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर से करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए गाइस। एंड पर्सनल प्रेडिक्शन के लिए स्क्रीन पे आ रहे व्हाट्सएप नंबर से आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। देख लेती हूँ जिन किसी के बारे में इस वक्त आप सोच रहे हैं उन पर्सन की फीलिंग्स आपके लिए आखिर क्या कुछ है, ट्रूली इंटेंशंस क्या कुछ है इन पर्सन की, क्या कुछ है इन पर्सन की truly feeling. The empress, first card the empress. ये पर्सन तो आपको कुछ देना चाहते हैं गाइस। फर्स्ट एनर्जी, ये जो आपके पर्सन है इस टाइम पे, इनके साथ में आपका मैरिड रिलेशन हो सकता है, अनमैरिड रिलेशन भी हो सकता है। और ऐसा भी रिलेशन मुझे नज़र आ रहा है कि ये पर्सन अभी इस वक्त आपसे दूर हैं, डिस्टेंसेस में है, ब्लॉक सिचुएशन हो सकती है आप दोनों के बीच में, आ, या फिर नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन भी नज़र आ रही है। बट ये गाइस जो नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन नज़र आ रही है ना, ये एक ऐसी नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन नज़र आ रही है आप दोनों के बीच में कि आप लोग की एक दूसरे से बात भले ही नहीं हो रही है, कॉल के थ्रू, मैसेज के थ्रू, बट कहीं ना कहीं सोच आप दोनों ही एक दूसरे के बारे में ही रहे हो। आप दोनों की जो फीलिंग है एक दूसरे के लिए बहुत ज़्यादा इस टाइम पे मुझे हाईली कनेक्टेड नज़र आ रही है। कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है मुझे यहाँ पर कि इस वक्त आप में से कई लोगों के लिए साथ में जो चीज़ें रेजोनेट कर भी सकती है, नहीं भी कर सकती, कि जो फीलिंग इस वक्त आपको आ रही है कहीं ना कहीं बिल्कुल सेम फीलिंग आपके पर्सन को दूसरी साइड पर जो है महसूस हो रही है। अगर आप इस टाइम पर जो है नाराज़ हो रहे हो तो आपके पर्सन में कहीं ना कहीं दूसरे किसी ना किसी बात को लेकर जो है नाराज़ हो रहे होंगे। अगर आप इस वक्त जो है दुखी हो रहे हो, उदास हो रहे हो, अकेलापन महसूस कर रहे हो अपनी लाइफ में, तो कहीं ना कहीं दूसरी तरफ आपके पर्सन की भी यही एनर्जी है कि वो भी अपनी लाइफ में उतना ही अकेलापन महसूस कर रहे हों, वो भी अपनी लाइफ में उतना ही ज़्यादा जो है आ, परेशान हो रही हूँ। क्योंकि मुझे ऐसी एनर्जी यहाँ पर एट ऑफ कप्स की मिल रही है कि आप में से कई लोगों के साथ में एनर्जी कनेक्ट कर सकती है गाइस, कि अपनी लाइफ में आप बहुत अकेलापन महसूस कर रहे हो और बल्कि आप लौट जाना चाहते हो अपने पास्ट में। कमेंट कीजिए गाइस, आप में से कितने लोगों के साथ में एनर्जी रेजोनेट कर रही है। क्या आप ऐसा सोचते हो कि आपके प्रेजेंट से अच्छा कहीं ज़्यादा आपका पास्ट था, काश आप उस पास्ट में लौट सको, काश ऐसा हो जाए कि आप उस पास्ट में लौट सको। और कहीं ना कहीं यही सेम एनर्जी आपके पर्सन की भी है। एंड साथ में गाइस द सन के कार्ड की एनर्जी है, बहुत खूबसूरत, बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल एनर्जी, एक पॉजिटिव एनर्जी गाइस जो मुझे बता रही है कि डेफिनेटली आप दोनों में दोनों की जो एनर्जीज़ है कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा आप दोनों जो एक दूसरे के लिए फील कर रहे हो, एक अच्छे रिजल्ट को लेकर आने वाली है आपके रिलेशन में, एक बहुत ही खूबसूरत रिजल्ट जो अगर आप अपने पर्सन का इंतज़ार कर रहे हैं, अपनी लाइफ में उनका वेट कर रहे हैं, चाह रहे हैं, सोच रहे हैं कि वो आपकी लाइफ में कम बैक होंगे या नहीं होंगे, तो मुझे यहाँ पर उसके लिए पॉजिटिव एनर्जी मिल रही है कि डेफिनेटली ये पर्सन आपकी लाइफ में कम बैक होंगे। अब प्रेजेंट सिचुएशन मुझे यहाँ मिल रही है गाइस टू ऑफ पेंटिकल्स, आपके पर्सन के लिए एनर्जी है ये। आ, कोई थर्ड पर्सन सिचुएशन हो सकती है आपके रिलेशन में गाइस, कोई थर्ड पर्सन सिचुएशन है एंड साथ में है two of pentacles, knight of wands and strength के कार्ड की एनर्जी। अभी इस टाइम पे गाइस आपके जो पर्सन है ना, कोई बैलेंस की एनर्जी से मुझे नज़र आ रहे हैं। ऐसा हो सकता है कि अभी इनकी लाइफ में आप भी हो, थर्ड पर्सन भी हो, कुछ एनर्जी ऐसी लग रही है। एंड थर्ड पर्सन की तरफ से कोई ऐसी बात है जो आपके पर्सन को ना बहुत बुरी लग गई है, जिससे बहुत उनके मन को एकदम परेशानी हुई है उस बात को सुनकर या उस बात को सोचकर, या कोई मिसअंडरस्टैंडिंग। और अगर मैं कम्युनिकेशन की बात करूं इनके और थर्ड पर्सन के बीच में, तो बिल्कुल इस टाइम पे मुझे एकदम नो कॉन्टैक्ट जोन समझ में आ रहा है। यहाँ पर बिल्कुल स्टॉप है कहीं ना कहीं आपके पर्सन और थर्ड पर्सन के बीच में। Third person guys friends, family, career कोई भी हो सकता है आपके रिलेशन में जो भी थर्ड पर्सन हो, आ, या कोई भी ऐसी चीज़ जिसको शायद आपके पर्सन ने एक टाइम ऐसा था कि आपसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंस है उस चीज़ को दे दी, या फिर आपके लाख समझाने पर भी आपके पर्सन किसी अदर चीज़ के लिए उनमें मूव ऑन हो गए, उस सिचुएशन में चले गए, और आज ये पर्सन उस सिचुएशन से बिल्कुल मतलब उल्टे पैर मुझे वापस आते हुए नज़र आ रहे हैं। और वापस जब ये पर्सन आ रहे हैं ना आपकी लाइफ में, तो खाली हाथ नहीं लौट रहे हैं। ये पर्सन एक लेसन के साथ लौट रहे हैं, एक सीख के साथ लौट रहे हैं कि अब इन पर्सन को ऐसा कोई डिसीज़न जल्दबाजी में आकर सोच समझकर कैसे भी कभी नहीं लेना है जिससे पर्सन आपसे दूर चले जाएं, क्योंकि ये पर्सन आपसे दूर नहीं रह सकते। स्ट्रेंथ देना चाहते हैं आपको और अपने रिलेशन को। आप दोनों का जो रिलेशन है उसमें आपके पर्सन चाहते हैं कि आप दोनों के रिलेशन में स्ट्रेंथ हो आए, एक मजबूती आए, पहले की तरह विश्वास हो आप दोनों को एक दूसरे के ऊपर, और जो भी बातचीत है आप लोग के बीच में जिसकी वजह से नो कॉन्टैक्ट हुआ है, अब उस बात को ख़त्म किया जाए। इन पर्सन को इस वक्त ना गाइस अंदर से बहुत जैसे गुस्सा आता है इस नो कॉन्टैक्ट के ऊपर। कई बार पर्सन की एनर्जी मुझे मिल रही है कि चाहते हैं कि आपको क्विकली कॉन्टैक्ट करें, आपसे बातचीत करें, बट आप में से कुछ लोगों के पर्सन की एनर्जी मुझे यहाँ ईगो एनर्जीज भी नज़र आ रही है कि ये पर्सन का बहुत मन है, बहुत आपसे बात करना चाह रहे, बट नहीं, कहीं ना कहीं किसी बात को लेकर या तो हेजिटेशन है, शर्मिंदगी है, या पास्ट में कभी आपसे कुछ इतना ज़्यादा रूड होकर बोल दिया है, इतना ज़्यादा इन पर्सन ने कभी कुछ, इनको ऐसा लगता है कि उन्होंने कभी कुछ आपसे गलत बोला है कि आप इन पर्सन को अंदर ही अंदर देख रहे हैं गाइस क्या कंडीशन हो रही है आपके पर्सन की, क्या हालत है। ये पर्सन अभी गिल्ट में है, पछतावे में है, पास्ट कहीं ना कहीं इनको बिल्कुल जो है बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा है, सोचते रहते हैं हमेशा पास्ट को, ओवर थिंक कर रहे हैं, बट ये पर्सन आपको इस वक्त कांटेक्ट नहीं कर पा रहे हैं। सो ये है इन पर्सन की ट्रूली फीलिंग गाइस कि आपको कांटेक्ट करना चाहते हैं। ट्रूली फीलिंग निकल कर आ चुकी है इन पर्सन की कि पास्ट को भूल जाएँ आप भी और ये पर्सन भी, और अब ये पर्सन आपको कॉन्टैक्ट करना चाह रहे हैं। कंपैरिजन चल रहा है गाइस आपके और कहीं ना कहीं पास्ट में और प्रेजेंट में। ये पर्सन इस वक्त सोच रहे हैं कि पास्ट में कितना खुशहाल जीवन था इन पर्सन का और प्रेजेंट में कहीं ना कहीं पर्सन स्ट्रगल कर रहे हैं, आपसे दूर जाकर दुखी हो रहे हैं, बोझ महसूस कर रहे हैं, बर्डन महसूस कर रहे हैं। कहीं ना कहीं उनको ऐसा लगता है कि आपसे किया हुआ वादा भी ये पर्सन पूरा नहीं कर पाए, क्या फ़ायदा उन वादों का, उन प्रॉमिसेस का जो इन पर्सन ने पूरे ही नहीं किए और आपको ड्रीम्स दिखाए, आपसे प्रॉमिस किया। आप क्या सोचते होगे इनके बारे में? ऐसी बहुत से सवाल हैं जो इन पर्सन के मन में चलते हैं। लास्ट फ्यू एनर्जीज इन पर्सन की इस टाइम पर आपको लेकर क्या कुछ है? Last few energies, the fool. Okay, so the fool की एनर्जी महसूस कर रहे हैं गाइस इस टाइम पे कि जैसे इन पर्सन ने कोई मूर्खता भरा जो है डिसीज़न लिया है, कोई फूल्स वाला जो है डिसीज़न ले लिया है और अब अपनी क्रिएटिविटी से, अपनी समझदारी से पर्सन उसको ठीक करना चाहते हैं, ठीक कर कर ही रहेंगे, ऐसी एनर्जी महसूस कर रहे हैं। सो गाइस sign की बात करूँ तो टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन मुझे यहाँ पर नज़र आ रहे हैं एंड लिब्रा हो सकते हैं, सैजिटेरियस हो सकते हैं आपके पर्सन, एरीज मुझे नज़र आ रहे हैं, जेमिनी हो सकते हैं आपके पर्सन, लियो की एनर्जी है इस टाइम पर, एरीज आपके पर्सन हो सकते हैं, अगेन से मुझे नज़र आ रहे हैं यहाँ पर, एंड कैप्रिकॉन, पाइसेस हो सकते हैं आपके पर्सन, कैंसर की एनर्जी है इस टाइम पर, कैंसर भी हो सकते हैं आपके पर्सन। लेटर सी मुझे बहुत ज़्यादा इस टाइम पर मिल रहा है आपके या फिर आपके पर्सन के नेम के लिए, आपके या फिर आपके पर्सन के नेम में जो है लेटर सी हो सकता है स्टार्टिंग में, लेटर आर से आपका या फिर आपके पर्सन का नाम हो सकता है, letter I and letter S बहुत ज़्यादा है यहाँ पर, लेटर एस से आपके पर्सन का नेम जो है स्टार्ट हो सकता है, लेटर आर, लेटर क्यू भी मुझे नज़र आ रहा है यहाँ पर। आप में से शायद किसी का नेम जो है लेटर क्यू से होता है या फिर आपके पर्सन का नेम जो है लेटर क्यू से हो रहा है। लेटर के हो सकता है आपके या फिर आपके पर्सन के नेम में। सो, यही एनर्जी है इस टाइम पे गाइस। आई होप आपके साथ मुझे रीडिंग है रेजोनेट करे। Till the time take care, have a nice day.